नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आज हम समझेंगे कि गैर हाजिरी में केस खारिज हो जाए या एक पक्षीय कार्रवाई हो जाए तो क्या करें। तो इस ग्राफ के माध्यम से हम सब कुछ समझने वाले हैं। तो आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल और आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने दो काल्पनिक नाम लिए हैं, एक श्यामलाल है, एक रामलाल है, ये कमिश्नर महोदय है, ये तहसीलदार महोदय है, ये एसडीओ महोदय है और ये कलेक्टर महोदय है। तो आज के वीडियो में हम यह समझेंगे कि अगर किसी व्यक्ति ने किसी व्यक्ति के खिलाफ अगर कोई केस पेश किया है, तो जैसे मान लेते हैं कि अगर कोई कब्जा विवाद का केस है, अगर मान लिया जाए कि ये श्यामलाल जो है इसकी ज़मीन पर इस रामलाल ने अवैध कब्जा कर रखा है और ये श्यामलाल जो है ये धारा 250 का केस राजस्व न्यायालय में जैसे मान लेते हैं कि तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश करता है यह श्यामलाल, तो श्यामलाल वहाँ पर आवेदक कहलाएगा और यह रामलाल जो है यह वहाँ पर अनावेदक कहलाएगा। ठीक है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं कि इस श्यामलाल ने तहसीलदार महोदय के समक्ष आवेदन पेश किया और उस आवेदन का सूचना पत्र रामलाल को भेजा गया। ठीक है, तो रामलाल को जब सूचना पत्र भेजा जाता है तो ऐसी स्थिति में रामलाल भी तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित होता है। ठीक है, अब ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जैसे मान मान लेते हैं कि इस श्यामलाल ने केस आज पेश किया, जैसे मान लेते हैं कि आज तारीख है चार नौ दो हज़ार तेईस, क्या है आज तारीख है चार नौ दो हज़ार तेईस और इसको नियत पेशी जो दी गई है वह दी गई है मान लेते हैं कि बारह नौ दो हज़ार तेईस। ठीक है, और यह तारीख इसलिए लगी है कि इस तारीख को इस रामलाल को तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित होना है। ठीक है, तो अब ऐसी स्थिति में क्या होगा कि इस पेशी दिनांक को इस श्यामलाल को भी तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित होना है और इस पेशी दिनांक को इस रामलाल को भी तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित होना है। ठीक है, अब ऐसी स्थिति में अगर ये श्यामलाल जो है इस पेशी दिनांक को बारह नौ दो हज़ार तेईस को तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में इस श्यामलाल के खिलाफ जो है इसका प्रकरण जो है वह अनुपस्थिति में खारिज कर दिया जाएगा। क्या होगा, इस श्यामलाल का जो केस है जो तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश किया है उस केस को अनुपस्थिति में तहसीलदार महोदय के द्वारा खारिज कर दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन मान लेते हैं कि इस बारह नौ दो हज़ार तेईस को ये श्यामलाल जो है ये तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित हुआ है, लेकिन इस केस का सूचना पत्र जो है इस रामलाल को मिल गया और रामलाल जो है यह इस पेशी दिनांक को उपस्थित नहीं होता है। बारह नौ दो हज़ार तेईस को यह रामलाल जो है यह तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित नहीं होता है। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि इस रामलाल के विरुद्ध जो है तहसीलदार महोदय के द्वारा एक पक्षीय कार्रवाई कर दी जाएगी, अर्थात इस रामलाल को सुने बिना और इस श्यामलाल को सुनते हुए एक पक्षीय कार्रवाई कर दी जाएगी और इस श्यामलाल को सुनकर ही इस प्रकरण का जो तहसीलदार महोदय के समक्ष पेश किया है उस प्रकरण का निराकरण तहसीलदार महोदय के द्वारा कर दिया जाएगा। ठीक है, अब क्या होगा कि जैसे श्यामलाल जो है यह अगर इस तारीख को उपस्थित नहीं होता है, ठीक है, बारह नौ दो हज़ार तेईस को उपस्थित नहीं होता है और इस श्यामलाल का अगर केस जो है तहसीलदार महोदय के द्वारा खारिज कर दिया जाता है तो उस केस को फिर से यह श्यामलाल शुरू करवा सकता है। अर्थात गैर हाजिरी में केस अगर इसका खारिज हो जाए तो उसको फिर से यह श्यामलाल जो है यह वापस से शुरू करवा सकता है। तो उसके लिए कानून में क्या प्रक्रिया है, तो देखिए उसको समझ लेते हैं। तो देखिए उसके लिए प्रक्रिया यह है कि इस श्यामलाल को कोई उचित कारण बताना होगा कि बारह नौ दो हज़ार तेईस को यह श्यामलाल जो है तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित क्यों नहीं हो पाया। और उसके लिए क्या करना पड़ेगा इसको कि जब बारह नौ दो हज़ार तेईस को इस श्यामलाल का केस जो है तहसीलदार महोदय के समक्ष जो पेश किया था उसको खारिज कर दिया गया, तो इस बारह नौ दो हज़ार तेईस से तीस दिन के भीतर, कितने दिन के भीतर, तीस दिन के भीतर इस श्यामलाल को जो है तहसीलदार महोदय के समक्ष मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा पैंतीस तीन के तहत, कौन सी, पैंतीस की उपधारा तीन के तहत आवेदन पेश करना होगा। और अगर आवेदन पत्र जो है तहसीलदार महोदय के द्वारा स्वीकार कर लिया जाता है तो ऐसी स्थिति में बारह नौ दो हज़ार तेईस को जो इस श्यामलाल के खिलाफ जो आदेश किया था और इसके प्रकरण को निरस्त किया था, उस आदेश को तहसीलदार महोदय स्वयं के द्वारा अपास्त कर दिया जाएगा, अर्थात उसको निरस्त कर दिया जाएगा और फिर से इस श्यामलाल के प्रकरण को सुनवाई में लिया जा सकता है। लेकिन उसके लिए रामलाल को फिर से सूचना पत्र तहसीलदार महोदय के द्वारा भेजा जाएगा। ठीक है, श्यामलाल की अनुपस्थिति में अर्थात इसकी गैर हाजिरी में अगर केस खारिज हुआ है तो उसको फिर से शुरू कैसे करवाया जाता है, इस बात को हमने समझ लिया। अब एक प्रक्रिया और रहती है कि अगर एक पक्षीय कार्रवाई हो जाती है, एक पक्षीय कार्रवाई कब होती है, जब अनावेदक जो रहता है, जैसे ये रामलाल है, इसको तहसीलदार महोदय ने सूचना पत्र भेजा और उस सूचना पत्र के माध्यम से उसमें पेशी दिनांक जो है बारह नौ दो हज़ार तेईस नियत की गई और बारह नौ दो हज़ार तेईस को अगर ये रामलाल जो है ये तहसीलदार महोदय के समक्ष उपस्थित नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय जो है ये क्या करेंगे कि इस रामलाल के खिलाफ एक पक्षीय कार्रवाई कर देंगे और इस श्यामलाल को सुनकर ही इस प्रकरण को निराकृत कर देंगे। ठीक है, अब ऐसी स्थिति में ये रामलाल जो है इस प्रकरण में भाग कैसे ले सकता है, तो इस रामलाल को क्या करना पड़ेगा कि जैसे बारह नौ दो हज़ार तेईस को अगर इस रामलाल के खिलाफ एक पक्षीय कार्रवाई तहसीलदार महोदय ने की है तो रामलाल को बारह नौ दो हज़ार तेईस से तीस दिन के भीतर या इस आदेश की जानकारी अर्थात जो इसके खिलाफ एक पक्षीय आदेश हुआ है उस आदेश की जानकारी से 30 दिन के भीतर इस रामलाल को तहसीलदार महोदय के समक्ष मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा पैंतीस तीन के अंतर्गत, पैंतीस तीन के अंतर्गत आवेदन पत्र पेश करना होगा तहसीलदार महोदय के समक्ष और कोई उचित कारण बताना होगा कि बारह नौ दो हज़ार तेईस को यह तहसीलदार महोदय के समक्ष क्यों उपस्थित नहीं हो पाया था। अगर तहसीलदार महोदय को उचित लगता है जो कारण इस रामलाल ने अपने आवेदन पत्र में बताया, पैंतीस दिन में जो कारण बताया वह उचित अगर तहसीलदार महोदय को लगता है तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय के द्वारा रामलाल के द्वारा अर्थात अनावेदक के द्वारा प्रस्तुत आवेदन पत्र को स्वीकार कर लिया जाएगा और ऐसी स्थिति में इस बारह नौ दो हज़ार तेईस के आदेश को अपास्त करते हुए इस रामलाल को फिर से उस प्रकरण में सुनवाई का अवसर प्रदान किया जाएगा। ठीक है, तो इसी प्रकार से राजस्व न्यायालय के समक्ष चाहे तहसीलदार महोदय के द्वारा किसी व्यक्ति का गैर हाजिरी में केस खारिज किया है या एक पक्षीय कार्रवाई की है या फिर एसडीओ महोदय के द्वारा इस प्रकार की कोई कार्रवाई की है या कलेक्टर महोदय के द्वारा की है या कमिश्नर महोदय के द्वारा की है या राजस्व मंडल के द्वारा इस प्रकार की अगर गैर हाजिरी में किसी के केस को खारिज करने की कार्रवाई की है या एक पक्षीय कार्रवाई की है, तो ऐसी स्थिति में उस कार्रवाई को अपास्त करने के लिए धारा पैंतीस तीन मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता के अंतर्गत आवेदन पेश कर उस कार्रवाई को समाप्त करवाया जा सकता है और उस केस की सुनवाई को वापस से प्रारंभ किया जा सकता है या एक पक्षीय कार्रवाई को अपास्त करते हुए वापस से उसमें सुनवाई का अवसर प्राप्त किया जा सकता है। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।